इस वक्त देश की सियासत काफी ज्यादा गरमाई हुई है। बड़ी वजह है नए संसद भवन का उद्घाटन। दरअसल आपको बता दें कि 28 मई के दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नए संसद भवन का उद्घाटन करने जा रहे हैं। लेकिन विपक्ष का ये साफ तौर पर कहना है कि इस नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नहीं बल्कि देश की महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को करना चाहिए। तो ऐसे में तकरीबन 20 राजनीतिक दल हैं जो मोदी सरकार की आलोचना कर रहे हैं और बहिष्कार कर रहे हैं इस कार्यक्रम का। लेकिन दूसरी ही तरफ 16 राजनीतिक दल ऐसे हैं जो मोदी सरकार के समर्थन में हैं और उनका कहना है एक ऐतिहासिक पल है, इसे राजनीतिक मुद्दा ना बनाया जाए। इसी बीच देखा जाए तो झारखंड से एक बड़ी खबर सामने आ चुकी है। झारखंड में भी अब सियासत तेज हो चुकी है। झारखंड वो राज्य है जो काफी ज्यादा मायने रखता है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के लिए। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS. हाल ही में देश की राष्ट्रपति झारखंड से राजधानी दिल्ली वापस लौटी हैं। झारखंड वह पहुंची, रांची में उन्होंने उच्च न्यायालय का उद्घाटन किया और दूसरी ही तरफ महिला सम्मेलन का भी वह हिस्सा बनी। अब देखा जाए तो यहाँ पर झामुमो के नेताओं ने साफ तौर पर आरोप लगा दिए हैं। दरअसल आपको बता दें कि अब झामुमो के नेताओं का साफ तौर पर कहना रहा है BJP ने संताल आदिवासी महिला को अपमानित करने का काम किया है। ये बात झामुमो के वरिष्ठ नेता supriyo bhattacharya ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही है। उनका कहना रहा कि राष्ट्रपति पिछले दो दिनों से झारखंड में है, लोगों से मिल रही हैं। ये दर्शाता है कि इस राज्य के प्रति उनका अपनत्व रहा है। झारखंड राज्य का गठन 23 वर्ष पूर्व हुआ था, तब भी राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश से ही राज्य का गठन हो सका था, पर आज उसी राष्ट्रपति पद को भाजपा की सरकार दरकिनार कर रही है। भाजपा के शासन में राष्ट्रपतियों की जाति बताई जाती है। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को दलित बताया गया, वर्तमान राष्ट्रपति को आदिवासी कहा गया। BJP जाति बता बताकर अपमानित कर रही है। जिस देश के संविधान का संरक्षक, संसद का संरक्षक और तीनों सेनाओं का प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं, उसी देश के संसद भवन के उद्घाटन में राष्ट्रपति को आमंत्रित नहीं किया जाना दुर्भाग्यपूर्ण है। ये बताता है कि भाजपा के एक हृदय में उनकी कितनी कटुता है और भाजपा ये कौन सी परंपरा शुरू कर रही है। सारे विपक्षी दलों के साथ झामुमो भी मैदान में है और बहिष्कार कर रहा है। तो ऐसे में देखा जाए यही कहा जा रहा है कि राष्ट्रपति को आमंत्रित तक नहीं किया गया है। हालांकि खबरें ये भी सामने आई है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी बधाई संदेश देंगी, तो वहीं उपराष्ट्रपति भी। वहीं दूसरी ही तरफ विपक्षी दलों का ये कहना भी है कि राष्ट्रपति अगर उपस्थित नहीं है इस कार्यक्रम में तो उपराष्ट्रपति से उद्घाटन कराया जाना चाहिए। लेकिन ए I am I am के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी कहते हैं कि लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी को उद्घाटन करना चाहिए। लेकिन इस पूरे ही मामले पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, क्योंकि SupremeCourt तक ये मामला पहुंच चुका है और आखिरकार फैसला किसके समर्थन में आएगा, राष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS.